Hey what's up buddy, bangabandhut20 Cup 2020 आज का दूसरा मैच फॉर्चून बारिशाल और जेमकॉन खुलना के बीच में एक मुकाबला हुआ। 24 नवंबर शाम का मुकाबला था, 6 बजे ड्यू का फैक्टर आया था और Gemcon won the toss, opted to bowl and Gemcon won, Gemcon Khulna. Now इस मैच में हुआ क्या और डिटेल, किसने कितने रन बनाए, कितने विकेट लिए, वो भी बताएंगे। लेकिन आप हमारा ये यूट्यूब चैनल जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। और ये आपका अपना शीट है और मुझे I am really very proud that I created this sheet. और ये मैंने अपने लिए बनाया क्योंकि मुझे स्कोर्स अपने पास रखने चाहिए थे, मैं किसी वेबसाइट ये सब के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहा था। और मैं dream11 भी खेलता हूँ, तो dream11 खेलने के लिए मुझे एक अच्छा कुछ चाहिए था जो मुझे मिल नहीं रहा था। लेकिन खैर इन एनी केस ये आप शीट खरीद सकते हैं, ये शीट आप खरीद सकते हैं। और देखिए ये कैसे काम कर रहा है ये शीट। मैं पहले मैच दिखाता हूँ, उसके बाद पूरे शीट के बारे में बताऊंगा। तो ये मैच 2 हुआ, Gemcon Khulna won the toss, drop down menu से मैंने ऑप्टेड टू बॉल, ये सारा ड्रॉप डाउन मेनू से ले लिया। Playing 11 अनाउंस हुआ। Playing 11 बस यही है कि Playing 11 मैच के आधे घंटे पहले अनाउंस हो जाना चाहिए, कम से कम 25 मिनट पहले अनाउंस हो जाना चाहिए, या 5 मिनट या 6 मिनट पहले अनाउंस होता है। तो, अ, उम्मीद है बांग्लादेश क्रिकेट इसके ऊपर ध्यान दे और जल्दी से Playing 11 डिक्लेयर करे। स्ट्रैटेजी जो कोच है वो सब हैं, प्लेयर्स है, कैप्टन है, वाइस कैप्टन है, जल्दी से स्ट्रैटेजी बनाए, है ना, इतना टाइम थोड़ी लगता है। और ये Playing 11 अनाउंस हो गया। जब ये Playing 11, 11 अनाउंस होता है तो जैसे जैसे आप प्लेयर सेलेक्ट करते हैं उनका रोल यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाता है, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि पेसर कितने हैं, स्पिन बॉलर कितने सेलेक्ट किए गए हैं, वो सारा यहाँ नजर आता है आपको। यहाँ पर आपको वैसे काउंट करना पड़ेगा, लेकिन हमारे dream11 की शीट में जाएंगे तो आपको यहाँ पर राजेश साई ने पेसर 4 लिए, स्पिनर 2 लिए, और पेसर बेक्सिमको ढाका ने, ये कौन सा मैच लगा दिया, ये दूसरा मैच देखना है एक्चुअली, ये दूसरा मैच, ये दूसरे मैच में पेसर 8 थे और स्पिनर 5 थे, पाँच, पाँच, सॉरी, आ, फॉर्चून बारिशाल, बारिशाल ने पेसर 3 स्पिनर 3, ये तो दोनों टीम को मिला के है, और इस, और ये पेसर 5 पेसर के साथ खेल रहे थे, स्पिनर 2 के साथ खेल रहे थे, और इसके एक पेसर शाहिदुल इस्लाम ने 4 विकेट लिए। हसन महमूद भी पेसर था, 2 विकेट लिए। शाइफुल इस्लाम भी पेसर था, इसने भी 2 विकेट लिए। सारे पेसर ही नहीं विकेट लिए, है ना। शकीब अल हसन एक ऑलराउंडर स्पिनर थे जिन्होंने 1 विकेट लिया। बहुत बढ़िया। तो इससे मुझे पूरा डिटेल पता लग रहा है। खैर मैं मैच 2 में आता हूँ। मैच 2 में ये हमने ये पूरा डिटेल score, किसने कितने रन बनाए बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से। दोनों ओपनर मेहदी हसन मिराज एंड तक Tamim Iqbal were the opener.
मेहदी हसन मिराज कुछ रन नहीं बना पाए और आउट हो गए। तमीम इकबाल 15 रन, 100 का strike rate. M Parvez Hossain third down में आए, इक्यावन रन बनाया, स्ट्राइक रेट 121, तो इट्स गुड। और इसी फॉर्चून बारिशल में जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिए थे वो दो थे, सुमोन खान एंड तस्कीन अहमद। अब ये सुमोन खान और तस्कीन अहमद जो थे, ये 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 सुमोन खान पेसर, तस्कीन अहमद भी पेसर ही थे। तो पेसर कमाल कर रहे थे इस मैच में। इसके बाद हम लोग आते हैं जेमकॉन खुलना के ऊपर, जहां पर सबने एवरेज रन बनाए, लेकिन सबसे ज्यादा रन बनाए अरिफुल हक ने, 48 रन बनाए 141 के स्ट्राइक रेट में। और ये मैंने बता दिया शाहिदुल इस्लाम चार विकेट, इकॉनमी भी बहुत अच्छा रहा था 4.3, और ये विनर आ गया। ये एनालिसिस आ जाता है हमारा इस मैच में कि सबसे ज्यादा रन फॉर्चून वालों ने एम परवेज हुसैन ने बनाए थे और जेमकॉन में अरिफुल हक ने बनाए, लेकिन विकेट टेकर इस टीम के सबसे ज्यादा जो maybe man of the match यही रहे होंगे शाहिदुल इस्लाम, इस्लाम चार विकेट। ये जब ये सारा जब आप भर लेते हैं तो एक शीट हम लोग और बनाते हैं ऑल स्कोर्स का। जैसे ये मैच वन हुआ था, इसका score बन गया, ये मैच टू है। मैच टू में ये पूरा का पूरा ये भरा जाता है, वही मैच टू से आता है। इससे हमें ये पता लगता है टॉप ऑर्डर फॉर्चून के 66, मिडिल ऑर्डर 40, लोअर ऑर्डर 40, और पेसर ने पांच विकेट लिए, स्पिनर ने एक विकेट लिए। जेमकॉन खुलना के टॉप ऑर्डर काम नहीं कर पाया, मिडिल ऑर्डर ने 96 रन बनाए, लोअर ऑर्डर ने 34, लेकिन पेसर ने आठ विकेट लिए, आप आठ विकेट। तो ये इस तरह से शीट काम करता है। ये शीट आप खरीद सकते हैं, बिल्कुल खरीद सकते हैं। अब जो मैच होगा वो तीसरा मैच होगा परसों 26/11, Indian standard time is 1 PM, और आधा घंटा बढ़ा देंगे तो बांग्लादेश का टाइम आ जाएगा। तो मुझे बांग्लादेश के जो व्यूअर्स हैं उनसे भी गुंजाइश है कि आप हमारा Telegram Channel जरूर से ज्वाइन कीजिए। और बेक्सिमको ढाका पहला मैच खेला, अब ये दूसरा चौथा मैच खेलेंगे, फिर आठवां मैच खेलेंगे। जेमकॉन खुलना दूसरा मैच खेल चुके, तीसरा मैच यानी कि जेमकॉन खुलना का तीसरा मैच यानी कि परसों ही है, है ना। तो इस तरह से ये डिटेल भी पता लगा। और मैं जब यहाँ पर क्लिक करूंगा तो इस पर क्लिक करूंगा तो ऑब्वियसली मैं मैच टू में आ जाऊंगा, मैं वापस क्लिक करूंगा फिक्सचर्स में आ जाऊंगा। और फिक्सचर्स में देखिए ये सारा कुछ, ये टेबल विनिंग टेबल, बेक्सी पहला मैच बेक्सिको में और मिनिस्टर राजाशाही में हुआ तो ये रन यहाँ पर आ रहा है, score यहाँ पर आ रहा है। फिर दूसरा मैच इनके बीच में हुआ जेमकॉन और फॉर्चून के बीच में, यहाँ आ रहा है। तो जैसे जैसे मैच होता जाएगा ये पूरी शीट भर जाएगी, ये विनिंग टेबल भर जाएगा पूरा का पूरा। प्लेऑफ अपने आप रैंकिंग आता रहेगा, नेट रन रेट आपको लिखना है, बस इतना ही तो करना है। ये मैच जैसे जैसे होता रहेगा। ऑल स्क्वाड्स में एक और इंटरेस्टिंग, जैसे ऑल स्क्वाड्स में बेक्सिमको ढाका में जितने प्लेयर खेले उनका रन टोटल कितने बने दोनों सारे मैचेस को मिला के 620 रन बने, 25 विकेट लिए गए, 44 प्लेयर खेल चुके हैं, है ना। और इसमें हमने लिंक भी दिया हुआ है। आपको ये जानना है कि भैया ये, ये सुमोन खान किस तरह के प्लेयर हैं, तो आप इसको क्लिक कीजिए, ई एस पी एन का एक वेबसाइट खुलेगा, इसमें पूरा डिटेल फोटोग्राफ के साथ, last matches के साथ भी आ जाएगा। सुमोन खान का फोटो नहीं आया तो ये पूरा डिटेल आ जाएगा। तो ये शीट आप क्रिकेट के फैन हैं तो आपको चाहिए, fantasy game खेलते हैं तो भी आपको चाहिए, हर हालत में चाहिए, ये आपको जरूरत पड़ेगी। और बहुत कम प्राइस में हम लोग इसको बेचते हैं, कितने में बेचते हैं वो भी दिखला देते हैं। ये हमारे एक स्टोर है crick guru dot stores dot Instamojo dot com, यहाँ पर आप क्लिक करें और हम लोग तमाम जितने भी मैचेस होंगे उन सब का हम लोग एक्सेल शीट बना के डालेंगे। देखिए ये bangabandhu T20 twenty twenty nine rupees का पे कीजिए, डाउनलोड हो जाएगा। वीडियो हमने इसका पूरे शीट को समझाया है, इस ये वीडियो में आप देख सकते हैं। तो इस तरह का शीट है, बहुत ही मेहनत करके बनाया हुआ है और इस मेहनताना से हम लोग सिर्फ नाइन रुपीज़ मांग रहे हैं। वैसे मैंने प्राइस तो बहुत ज़्यादा रखा हुआ है, लेकिन अभी तो हम डिस्काउंटेड प्राइस में ही दे रहे हैं। आ, कितना प्राइस रखा हुआ? 59, लेकिन अभी 9 में। पॉपुलर होना है दोस्त, पॉपुलर होना है, हम मेहनत कर रहे हैं लगातार, इसीलिए। और ये शीट पॉपुलर होगी, ये मेरा पक्का विश्वास है, क्योंकि ये क्रिकेट के फैंस को ज़रूरत है, fantasy game प्लेयर्स को ज़रूरत है, है ना। और ये देखिए मैच 2 में dream11 मैच 2, मैं, अब मैं यहाँ 1 कर दूंगा तो मैच 1 का डिटेल आ जाएगा, इधर बैटिंग टीम का, इधर चेजिंग टीम का। फिर मैं मैच 2 कर दूंगा। अब जैसे ही मैच 1 कर रहा हूं मैं, कल परसों होगा, तो जैसे मैं यहाँ मैच 3 लिखूंगा तो ये तीसरे टीम का पूरा प्लेइंग 11 ये सब आ जाएगा यहाँ पर, और पहले मैच का भी रिकॉर्ड आ जाएगा। तो हम लोग करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा जब मैं रिकॉर्डिंग करके दिखाऊंगा कितना जबरदस्त मैजिकल ढंग से ये शीट काम करता है। चलिए, so thank you so much. Telegram channel जरूर से ज्वाइन कीजिए, ये यूट्यूब चैनल नया है लेकिन बहुत अच्छा है, इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, bye bye.